हत्या करके खाली प्लॉट में डेड बॉडी फेंक दी गई है। बेरहमी से पीट पीट कर हत्या की आशंका जताई जा रही, यानी प्राइमा फेसी पुलिस को यह लग रहा है कि पीट पीट कर मारा गया है। शव की शिनाख्त नहीं हो पाई है, प्रयास लगातार जारी है। यानी ये डेड बॉडी किसकी है जो वहां पर मिली है, इस बात की जानकारी अभी पुलिस को नहीं हो सकी है। BAGHPat पुलिस को लगातार ये जानने की कोशिश की जा रही है और इसीलिए आसपास के कई थानों में ऐसी सूचना पूछी जा रही है कि कोई गुमशुदगी की रिपोर्ट तो नहीं है। पुलिस इस बात की जानकारी ले रही है आसपास के थानों में।
बॉडी यहाँ इस कॉलोनी में यही स्थान पे जो है मिली है, जिसके सर में काफ़ी चोट है और चादर ओढ़े हुए है। इसका अभी अज्ञात है और अब पता किया जा रहा है। डेथ बॉडी को उठाकर मोर्चरी के लिए भेजा गया है।
देवेंद्र इस वक्त हमारे साथ फोन लाइन पर है। देवेंद्र, अभी कुछ इस बात की जानकारी हुई कि डेड बॉडी किसकी है?
राहुल, बता दूं, दिन दिन निकलते ही जिस तरीके से एक युवक की जो पीट पीट के निर्मम हत्या हुई है, जिस तरीके से उसकी जो डेड बॉडी पर निशान बता जख्म बता रहे हैं अपने आप में, और अभी उसकी शनाख्त नहीं हुई है। पुलिस पूरे मामले की जांच कर रही है और जो आसपास क्षेत्र वाल क्षेत्र के जो लोगों से और थानों से गुमशुदगी की जो रिपोर्ट ली जा रही है कि ऐसे कोई किसी व्यक्ति की गुमशुदगी है जो कहीं ना कहीं जो जिसके डेड बॉडी मिली है। मैं सबसे महत्वपूर्ण बताऊंगा राहुल, BAGHPat जो डिस्ट्रिक्ट है इसकी जो सीमाएँ हैं दिल्ली और हरियाणा यानी दो राज्यों से जुटी जुड़ी हुई है, जिससे पहले भी ऐसे ऐसे जो अज्ञात शव है वो मिले हैं जो कि बाहर दूसरे जिले के वो पाए गए हैं पुलिस की जांच में। तो कहीं ना कहीं पुलिस का ये जो अंदेशा है वो साफ है कि कहीं से बाहर से उसकी हत्या कर यहाँ डाली गई है। लेकिन दिल्ली यमुनोत्री हाईवे के इतने नज़दीक बिल्कुल और रिहायशी कॉलोनी में एक प्लॉट में ये शव मिलने से कहीं ना कहीं पुलिस भी संदिग्ध इस मामले को संदिग्ध समझ रही है कि कहीं ना कहीं यहाँ किसी लोकल आदमी का भी हाथ हो सकता है और सभी बिंदुओं पर जाँच कर रही है और पुलिस पूरी संगीनता से उसकी जो शनाख्त है, जो युवक उसका शव है उसकी कराई जा रही है। राहुल,
ये किस थाने के पास डेड बॉडी मिली है?
राहुल, ये BAGHPat कोतवाली क्षेत्र का मामला, बिल्कुल कोतवाली से तकरीबन एक किलोमीटर के दायरे में ही ये शव मिला है, जो कि दिल्ली यमुनोत्री हाईवे है, उसके समीप एक कॉलोनी है जिसके अंदर एक खाली प्लॉट में शव मिला। शव को जिस समय वहां के लोकल जो नगरवासी थे उन्होंने देखा और पुलिस को सूचना दी। हालांकि उनका कहना कि पुलिस घंटों बाद वहां पहुंची, लेकिन पुलिस पहुंचने के बाद अपनी कार्रवाई में जुटी हुई है कि आखिर ये शख्स कौन है, क्योंकि उसने कंबल भी ओढ़ा हुआ है और जो कपड़े पहने हुए हैं वो रेडीमेड है, जूते भी उसके बराबर में पड़े निकले हुए मिले।
चलिए, बिल्कुल, यानी अभी शनाख्त नहीं हो सकी है डेड बॉडी की।
तो पुलिस सभी बिंदुओं पर जांच कर।
बहुत शुक्रिया देवेंद्र आपका। प्रतापगढ़ से खबर है, बच्चों से भरी अनियंत्रित स्कूल बस।